बिसमिल्ला इर्रह्मान रहीम, अस्सलाम वालेकूम, आज हम देखेंगे लीक्वर स्टार्टर के बारे में, तो लेट इस स्टार्ट, अपरेशन एन मेंटिनस आफा लीक्वर स्टार्टर, तो इसके लिए जो हम यह हम सबसे पहले इसके लीक्वर स्टार्टर का आपको ओवर्वीड, उसकी पिक्चर्ज शेयर कर रहे हैं, यह मुख्लिफ साइदू से उसकी पस्वीर हैं दिखाई गई हैं, जो टापिक्स हम इस प्रेजेंटेशन में कवर करेंगे वो यह हैं, सबसे पहले हम अलेक्ट्रिक मोटर को देखें इसके बाद हम मोटर में जो एक्स्टेर्नल रिजिस्टेंस लगाई जाती है, उनकर क्या एडवांटेज है, वह त्यूं लगए जाती है, उसके बाद हम इंटर्नल विव आफालीक्वर स्टार्टर देखेंगे, फिर एलेक्रो लाइट क्या होते हैं, यह रोल है, इसके बा यह वो topics are जिनकों unshallah cover करेंगे सबसे पहले हम देखते है electric motor के बारे में जैसे कि हम सबको पता है electric motor is a device which will connect electrical energy into mechanical energy अब जो motors industries में ज्यादतर use हो रही है mostly induction motors है और कहीं कहीं पे synchronous motor भी इस माल में के है जो जैसे पहले डिसकस किया गया है, जो मॉस्तरी प्रूम यूज मिज भी जाती है, वो नेशन मोर्व हैं। वो हैं। उर स्टरोब हैं। जो तो थेज चैन दो जो सिकेल गेश एडिक्य ओृडबा और शट्रिक्षिक लॉड़ और असस्तिस नहीं हो। 풋zes मेजिए ऑफिन्च गेठेड़ान किया है कि आप के सब्सक्राइब हो, जापट आप सिर्टार्टिंग टास साथ कर्ण्ट है यह इन दोनों मेजिए हैं वरकिंग क्रिंसीपल आप स्टेयटलर कि जो पिंस्टरिक्षिन से में मठ만 कोजसे इसंगि जाए होता है इसी luxe को एक्सटरनर रिज्सटंस एड किया जाते है झान आप फेल्पाफास लिखाना इसके जो इंडेक्शन मोटर है उसकी जो एंडिंग्स है उनको शाट किया जाता है जब जो इस लिप रिंडेक्शन मोटर है उसमें जो रोटर है उसकी रोटर को हम कहते हैं उसमें जो कि वांड रोटर है उसकी जो दूसरी साइड है उसमें ना हम एकस्टरनल रिजिस्टंस लगाते हैं with help of a slip rings and with help of a carbon bushes ठीक है जी उसके बाद हम देखते हैं कि external resistance का क्या function है external resistance जो है वो रोटर स्टार्टर में बड़ा important role play करता है उससे यह होता है कि हम resistance को adjust कर लेते हैं स्टार्टर करने से हमें यह advantage मिलते है कि starting torque से अमारी improve हो जाती है starting torque जादा मिलता है आप जो starting current है वो कम in rush current यह starting current का कम हो जाता है ठीक है जी starting current reduce हो जाता है जो ही उसको हमस्टार्ट करते हैं starting में उसका क्या होता है कि resistance क्योंके maximum होता है है उसके बाद पका मुल इक आख जाती है एक फुक्छ टाइम के बाद रिस्टन्स . प Lidents 2 रिस पार्पोर लो जाती है जो स्पल आर्पियम पे आजाता है इसके ऑफ़ इस ऑड़ आप्वांटेज है के आप लोड जाता है स्टार्टिंग क्राम को रिट्यूस हो जाता है औन अपलिकेशन के लिए बिद्धार को प्रफिण के लिए ऑप मोटर के साथ external resistance एड करते हैं उस external resistance को के लिए जो केस्ट करेंगे हमारे पास हम यूज करते हैं as a leak or starter उसको मैं as external resistance यहां पर apply कर रहे है यहां जहां पर leak or starter as external use हो रहा है उस case को हम discuss करने जा रहे हैं अब हम इसका internal view of a leak or starter देखते हैं कि internally के इस तरह है यह आप देख सकते हैं यह हमारा है leak or starter के internal view इसके अंदर यह नीचे वाले हैं यह तीन fix electrodes है अर्फेस का अपना लेदा लेदा है और उन पर आप देख सकते हैं यह तीन जो है यह दूसरा यह तीसरा यह movable electrodes हैं यह जो rod है यह इसको spindle कहते हैं इसको move कराने के लिए उन पर एक motor लगी होती है उस motor के दिरी इस system को move करवे आ जाता है और उसके बाद यह वाले उन पर वाले electrode इस नीचे वाले electrode के अंदर fix हो जाते हैं at that point वाँ पे resistance zero हो जाती है यह इसका actual उसके अंदर से लीगी के तस्वीर है जिसमें आप इसको clearly देख सकते हैं यह electrode लगे हुए है और यह इसका mechanism है अंदर से इसको इस विए तस्वीर बनाएगी इसके अंदर वो electrode नहीं है यह इंपटी या खाली जब था उस उस्वीर ली गई है कि हम आपको दिखा रहे है यह electrode lights को यह electrode को highlight किया गया है basically यह electrode के दरम्यान में जो जो electrode lights है यह resistance का कारूं कर रही है ठीक हो किया जिए initially resistance हाई होता है जो ही मोटर को command मिलती है उसके बाद यह system चलना शुरू हो जाता है उसके बाद पैसे यह time certain time होता है उसके बाद यह distance की कम हो जाती है तब उस space में आपका resistance zero हो जाएगा मोटर maximum फूल आर्पेंपे आ जाएगी अब हम electrolyte की बात करते हैं electrolyte से क्या मुराद है इसमें कौन कुछी चीज़ें है बिसिकली electrolyte में ना दो चीज़ेंग वाटर और दूसरा सटार्टर सार्ट जो के हम कह सकते हैं और सोडियम कर्बोनेट होता है तो मतलब यह कि सोडियम कर्बो कर्बोनेट और वाटर का जो solution है उसको हम कहते हैं यह अगर डिसकस करें तो electrolyte की जो है concentration की वैल्यू वह बड़ा माने रखती है वह बड़ी इंपॉर्टेंट सेर्ज की वैल्यू डिस्टर्ब होगी तो इसके मुकाबर की काडिनली डिस्टर्ब होगी तो इसके मुकाबर की करेंट सेर्ठी की वैलीव आपकी चेंज है जिसके इंपट दियोगा कर मकर्त या स्टर्बड होगा इसके इकॉर्डिन ली चेंज होगा इसके लिए जिए है कि जब आपका स्टर्ब करण् airflow की नेंप लेट के स्टर्ब कर रही है इसका पता हम चलते हैं तो आगे चलते हैं जी अब हम जो आपरेशन है आफ लीको स्टार्टर उसको मजीद डीटेल से हम देखते हैं यह लीके स्टर्टर की रिलाइबिलेटी की जीपरेशन की यह इन्शोर करना है उसके लिए यह लाजिक Courtney आई ढूलिड्ड शर करना जब डींचन मस्ट अप्लाओ बीफोर स्टर्ट स्टर्ट करने से पहले इंगे केंशन फॉल पिल होना जरूरी है फार प्राप पर समूथ अप्रेशन अफ लिक पर स्टार्टर पहला पॉइंट यह है कि जो आपके मूवबल मूवबल लेक्टोर्स हैं मैं जिस तरह आमने पिछली तस्वीर में देखा जाता हूं इसमें जब देखा था यह जो मूवबल लेक्टो चीक होगे जी यह यहां पर भी आ गया है तुस्वीर अच्छा जी आल कंट्रोल वोल्ट के दार अवेलेबल आल फ्यूज अदरो के पी शू ना हो कोई फ्यूज का मसला ना हो की सब्सक्री ब्रेक्ट का इशू ना हो जो एलेक्रोलाइट का ट्रॉम प्रेचर है द्याट इ वे वह समूद नहीं रहता है जो एलेक्रोलाइट का लेवल भी ओक्यों होना चाहिए यह लेक्रोलाइट का लेवल काम हो तो उसके भी इप्डेट पड़ेगा स्तार्टिंग में लेक्टिलर टमडेचर मस्ट नाट एक्सीड वही बात अलेक्टिलर टमडेचर आपका 85 से उपर नहीं जाना चाहिए यह वह कंडिशन हैं जब आपका एक दिफाइब चल जायए उसके बाद इसके इन कंडिशन को आपने लाजमी वाच ओड करना है इनको देखना है जब वह स जा जाता तो ट्बेटर एक्सीद कर एक्तिफाइब से इक मेंस यह सम्षिंग वंग दफ लीको स्थार्टर तर्फॉर्ट्थ निष्ट्व में बिलोव 85 दिगरी संटीगरेव यह हैं इस लोगन पर इसको भी आप साहिए और अंनर वसके ऐसे हमेग्सके थायए जो उसका मैंनुलर है इसमें मैंशने होता है इतनी देर के बाद इसको कंटक्ट्स को शार्ट हो जाना चाहिए. उस टाइम के बाद ही होरा है जा और क्वार्च वपश्णट के इसकी की मताब़ सुर्दिंग के दा सबस्क्राइब तर स्टार्ट हो गया है और अब कंटेक्ट मुस्ट शॉर्ट रोटर सर्कित जो शॉर्ट सर्केट है उनको शॉर्ट होना चाहिए अगया है इस तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है जब उसका टैम अलैप्स होजेगा तो यह कंटेक्ट आप इसमें शार्ट हो जाने चाहिए अच्छा एक और किनिशन डैट इस अगें वेरी इंपोर्टन कि जब आपका वो इस कंटेक्ट चार्ट हो यह हैं तो जो एलेक्टोर्ट हैं जो पहले नीचे आगया थे रिसेंट जीरो हो गई थी तो उनको वाग्पस अपनी पॉजिशन पर इड़ टाप पर पहुंचना चा है rendre और दो सकता है और आप आप सकती है के जो अब हम अपरेशन को वेरिफाई करेंगे लए किस तरह करेंगे ये अपरेशन है तो यह एक वीडिओ मैं आपको दिकाते हुँ ओं एक केस जब अमारा लेक्ट पास लिजब इसको सिर्फ हमने इसमें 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 इसको खौली दिखाया गया है सिर्फ और सिर्फ लिपो श्राक्टर अपना अपना अपने के लिए और जो लिमेट सुच था हैं उनकी जो अपरेशन है उसको देख सके हैं कि वेदर यह अपने और आप रिदी वीडियू एकले टो degले पाट फाट टो ही आछिट एय हम जदिन सेड़ एका तर एक टो आग्ड हाग कि ल हुघ तुिक हास, माप फटुछ कर पितल इतल, के लग सारमा के लोग्य हो गो कि अचले के ले लोग्य करें है मेंटिनस का है आपने इस पे वेरिफाइ लाजमी करना है कि यह प्रापर काम कर रहे है कि नहीं कर रहे है अब है मैंटिनस अब हम इस लीको स्टार की मैंटिनस को कैसे करेंगे इसके लिए क्या क्या हमने करना है मैंटिनस के लिए यह सबसे इंपॉर्टन है कि आपकी सिस्टम को ऐसे लोड होना चाहिए यह दियुक्त नौवर्टीज अवेलेबल वूर्टीज नहीं होना चाहिए नहीं प्रिदेंट नहीं चाहिए ताकि प्राफ़ली मैंटिनस की जा सके मैंटिनस में क्या क्या एक्टिव्टीद है सबसे पहले आपने यह चेक करना है कि जो एक्टोलाइट है उसका लेवल फुरा है कि यह वाप टुदव मार्क है तो ठीक नहीं तो उसके साथ वाटर का मेक अप होना चाहिए वाटर की लेवल क्यों रिद्यूस होता रहता है ड्यू टू दी अलेक्टोलाइट कंडन्सेशन लासे आगे हम चेक करेंगे कंसंट्रेशन की वैल्यू इस वेरी इंपॉर्टन की चेक करें और इसको इंप्रूव करें अगर इसकी रिपायर है उसकी लिए हम क्या कह सकते है इसका मतलब है इसकी वैल्यू कंसंट्रेशन की वैल्यू से लेकर 6 परसंट तक डिपैंड करती है वाइप कीपिंग इन माइड आपकी मोटर की क्या रेटिंग है आपके लिगों सब्सक्राइब बना हुआ है इसकी क्या रेंज आपका आगे है और जो मोटर इसके अप्लिक आपके से इसपर्षम तक दर मिवर्यों होती है तो इस पर हम कह सकते हैं वाणस अगें इस काल्यमेटर बेर चाल्टर को यह रिग अपना है इसकी आप अपना जब भी सक्रक्राइब कर सकते हैं ये देखें हें एक इस अपल आप जब आपको मुनासिव लगे आपको टेफ़ाइंस्य डिफाइन करने नदे में अगर गाली जूशा सकतकों नदेंड ज्सक्राइक पाईनगान तक से लिए उसके लि joff और उसको इंप्रूव भी किया जा सकता है अब इसको इसको हम चेक भी कह से कर सकते हैं जब आपकी मोटर की जो जो स्लिपरिंग मोटर है उसकी अगर स्टार्टिंग जो है वो समूत है उसमें को इशू नहीं आ रहा इट मीन्स एट यह इस चीज़ की इंडिकेशन है कि आप का प्रॉब्लम्स नहीं है और इसकी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं इसका मतलब यह कि एक इसको है कि आपकी जो लिग्वर स्टार्टर की जो प्रॉब्लम्स लेटर नहीं है अ सिस्ट्रम को भी आप एस्पेक्ट करें स्टेक्टर का जो स्टार्टर का सारा सिस्टम है इसमें कोई लीक्स पी इस तरह को नहीं है कि पानी कहीं से देन हो रहा हूं को इस तरह की करना है लिए आप टिंग टुदा अप्लिकेशन वो अपने लिमिट्स उनकी पाफली सेट्थ है उसके मताबबग भूपिशन में यह नहीं है यह यह लिमिट्स उसकी आपको तस्वीर दिखई ही इसके मताबग आप लिए भी कर सकते हैं आछ भी के अगरे कि अपेटिंग लीवर जो अप्रेट कर रहा है यह प्रापर है कि नहीं है वह मूव कर रहा है फ्री ली कि नहीं कर रहा है अट एलेक्टोड गाइट पिन्स और इन गूड कंडिशन हों क्या है chi10 कि नीए क्या वे चाहिए है नहीं कि अधिन की ज़ुक्श है इता है या देख सकते हैं अगर आपके पास अगर आपके सिस्टम में निक ols cry Ook को दो फॉप प्मप लगा जाता है पाकि वह אז है जो अब का सिलूचों है इस सर्कॉलेट किया जा सकती है तकि अगर इनकेस अपने sodium cabinet आड़ किया या पानी को drain किया ताक इसके proper mix अगर इनकेस आपके application मेंव इन्स्टाल है तो इसकी क्नेशन है वो properly काम कर रहा है और नहीं कर रहा है इसकी चाहिए इसकी सफ़य होनी चाहिए इसकी के एक किनिकशन के है वेड़र यहुप अवड़र शायं करें खाइब हो जाता है उनको भी प्लीनके और चाहिए विद्ध राइब ट्रॉफ उंट इसका शकुनीशिई तब work नाया भूंट एंट ढ़ला है है अगर रिक्वायड ओ हम देखे हैं इंकी कंडिशन ये देखिए इस वकर ये जो कंटेक्स हैं इनकी कंडिशन आपको नदर आ रही है तो इन्रिक करना चαहिए इनको इनको इंस्पक्त पी टाइम इंटर्वल रिक करना चाहिए रिक क्लिनिंग भी कर लेनी चाहिए है कि ठीमर मुठ लिइपलेच कर लें चाहिए किस राउनिक क्लिटली किया जाता है क्लीन करने के बाद आपने आप आप नहीं है उसमाल इमाट में डाल एक अलहदा से कंटेनर में डाल के आप उसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के लिए बेतर यह के वार्म वाटर यूज़ किया जाए कोहीं बात एड इन इंपर्टी टैग आफ दा स्टार्टर अब यह रिमेंबर इंपोर्टन वाटर करना चाहिए आप तो दे मैक्सिमम मार्क अंदा लेवल गेज जो मार्किंग वहां पे हुए उसी किम तो अभी उसको मैक्सिमम फिल कर लेना चाहिए वहीं इस सिलूशन को प्राफ लिए आपने मिक्स अप करना है ताकि उसमें यह ना हो आपका कि डिवा सब्सक्राइब आपक अप्सक्राइब विए तो अपक्रतियों अपस्टों आपनेड पिक लिए आपके-प्सक्राइब ऑने कि वहां यहां ट रूँरे नग्सक्राइब और गेडिय पर बहुंट चुले लाटि उसकाम लेक्षट अंदा पनेड मेट्ट सु नह इड़े अब बिट बई बेट तो सेलूशन इन समाल इने तो आपने थोड़ा थोड़ा करके इसमें सोडियम कर्वनेट एड़ करना है इसमें आपने इंग्रीज करनी है कि उसकी वज़ा यह है कि आपका क्रण्ट ब्लो है तो इसमें आप यह करें कि स्ट्राटर जो स्राट है उसको एड़ किया जाए इन समाल इमान कर्ट एक इसी को अभी कर रहा है इस का सिलीशन यह है कि आपने उस पाने को ड्रेंड करना है और उसके अपनी चेक गरना है तो यह पता चल सके कि उसकी क्या पूशिएशन है तो यह इस वह प्रोसीजर आपने यह यह वह करना है जब तक आपको पुर डिजार रिजर्ट ना मिलें तो थैंक्स पर वाचिंग यह मारा part first था, इस presentation का यह part first है, अगले part में चाला, जो हमने sera के लिए कम किया है, liquid starter पर इस पर जो मीटेनेंस activities की हैं, तो इसकी भी हम अगले next session में उसकी वीडियो सेशन अचाला, so, thags for watching, this is again I would like to request you to please like my video, share and subscribe, thank you. झाल झाल